ये देखो, पशु पक्षियों से बचाने के लिए, बंदरों से बचाने के लिए हमने ये जुगाड़ किया हुआ है। उसके बाद हम थोड़ा सा आगे आ जाते हैं, मिर्ची के पौधे लगाए हुए हैं और यहाँ पे लगे हुए हैं बैंगन के पौधे। राम राम दोस्तों, कैसे हो सब? बढ़िया। Welcome back to another vlog. पिछले एक दो दिन से मैं गांव में ही हूँ, इस वजह से मैंने सोचा आज क्यों ना कुछ अलग चीज़ दिखाई जाए। दो व्लॉग के अंदर मैंने सोयाबीन की कटाई दिखाई थी, आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ गृह वाटिका यानी कि kitchen gardening. गृह वाटिका का मतलब ये होता है कि हमारे घर के आसपास जो भी खाली पड़ी ज़मीन होती है उसमें फल फूल सब्जियाँ, हमारे उपयोगी जो भी प्लांट्स हैं वो उगाकर हम उनसे लाभ प्राप्त करते हैं। बिल्कुल ताज़ा और फ्रेश सब्जियाँ रोज़ तोड़ के बना के सब्जी खाओ बोले। ये देखो, रोज़ तोड़ के या बना के सब्जी खाओ हाथों हाथ। हमारा जो घर है उसके जस्ट पीछे ही खाली पड़ी ज़मीन थी, उसमें हमने अलग अलग तरीके के पौधे लगाए। मैंने भी नहीं देखे, मैं साल में 2 या 3 बार ही आता हूँ, पर यहाँ पे बहुत कुछ लगाया हुआ है इन्होंने, तो मैं आपको नीचे जाके दिखाता हूँ। पीछे हमने पौधों को पानी देने के लिए नलची लगाई हुई है। ये देखो, यहाँ से हम लटका देते हैं इसे और फिर अलग अलग जगह पे पानी दे देते हैं। यहाँ की जो ज़मीन है वो ऊंची है, इस वजह से पानी बह के इधर चला जाता है। इसी बात को ध्यान में रखते हुए हम अलग अलग क्यारियाँ बना देते हैं और अलग अलग पौधे लगा देते हैं। फिलहाल इसमें तो कोई मैनेजमेंट दिख नहीं रहा मुझे, नीचे चल के देखते हैं। हमारा जो गांव है वो पहाड़ी पे बना हुआ है, तो इस वजह से इधर से पूरा स्लोप है, अगर उधर से पानी आता है तो इधर बह के निकलता है। यहाँ पे पानी जमा ना हो इस वजह से हमने एक पाइप लगाया हुआ है, ये वहाँ से कनेक्ट हो रहा है ताकि ऊपर का जो पानी इकट्ठा होके आता है वो पूरा इधर होके आता है इकट्ठा। तो जितना भी पूरा पानी होगा वो इधर ना भरा है, उस वजह से ये पूरा पाइप लगाया हुआ है जो बाहर निकाल देता है पूरे पानी को। जैसा कि मैं अपने पीछे देख पा रहा हूँ, हमने यहाँ पे बेल वाली सब्जियाँ लगा रखी है, गिलकी, लौकी, तुरई। पूजा में फूल वगैरह भी चाहिए होते हैं, इसलिए हमने फूल भी लगाए हुए हैं। ये देखो, ये प्यारे प्यारे फूल लगाए हुए हैं। ये हजारे के फूल हैं जो आपने भी देखे होंगे। इनका इस्तेमाल ज़्यादातर माला बनाने में होता है। यहाँ की सबसे बढ़िया चीज़ जो काफ़ी समय लेती है उगने में, ग्रो होने में, वो है ये शुगर केन, साटा, जिसे हाड़ौती में साटा बोलते हैं। ये देखो इतने बड़े हो जाते हैं, इनकी मोटाई थोड़ी सी बढ़ना बाकी है। <clears throat> उसके बाद हम थोड़ा सा आगे आ जाते हैं और यहाँ पे लगे हुए हैं बैंगन के पौधे, पर एक भी बैंगन मुझे दिख नहीं रहा। इसमें फूल आए हुए हैं, ये देखो बैंगन, यहाँ से फ्लावरिंग हो गई, फ्रूटिंग होगी धीरे धीरे। ओए होए, दिख गए दिख गए दिख गए दिख गए, आपको भी दिखाता हूँ रुको। ये रहे, ये रहे दो बैंगन, बिल्कुल छोटे छोटे, ये रहे कच्चे बैंगन। तो कुछ इस तरीके से इसमें फ्रूटिंग होती है और साल भर हम इन सब्जियों का मजा ले सकते हैं। हम साल भर मुफ्त की सब्जियों का मजा ले सकते हैं अपने घर के बाहर खाली पड़ी जमीन का इस्तेमाल करते हुए। मैं जहाँ जहाँ तक देख रहा हूँ ना, मेरे आसपास गांव के सभी लोगों ने ऐसी चीजें कर रखी है। डेली यूज में हमारे नींबू यूज होते हैं तो नींबू के पौधे लगा देते हैं। अपनी पाचन शक्ति तंदुरुस्त रखता है इसलिए पपीता लगाया हुआ है। एक पौधा ये फूल का इधर भी लगाया हुआ है ताकि पीछे जाना ना पड़े, अगर इमरजेंसी में कभी आए तो हम फूल यहाँ से भी तोड़ सकते हैं। मिर्ची के ये वाले हैं पर इसमें रोग लगा हुआ है, ये पर्ण कुंचन लगा हुआ है इसमें। अब नेक्स्ट आ जाते हैं, ये रहे पपीता के पौधे, मैंने पपीता का बताया था ना आपको, ये पपीता का ये रहा। ये बड़े हो जाएंगे ना, इतनी सारी पपीता आएगी, अगर दिन भर भी आप खाओ तो खत्म नहीं होएगी, बिगड़ेगी सही, वो खा नहीं सकते। इसके बाद हमने यहाँ पे लगाई है भिंडी। भिंडी के बहुत सारे पौधे हैं, वो रहा, उसके बाद ये रहा और एक ये रहा। अगर आपके घर में 3 से 4 जने हैं, उनके लिए साल भर ये इतनी सी जगह बहुत ज्यादा हो जाएगी, पर्याप्त है। हर घर में तुलसी की जरूरत होती है, इसलिए हमने यहाँ पे बहुत सारी तुलसी लगाई थी। एकदम से इतनी बढ़ गई, इतनी बढ़ गई, फिर उनको हटा के उनकी माला बनाई हमने। उनकी जो स्टेम है उनको निकाल के हमने माला बना दी। मैं आपको दिखाऊंगा। ऐसे हमारे घर के आसपास 3-4 जगह है। एक तो ये बड़ा क्षेत्र है, पीछे बाड़ा है, उसमें है। एक हमारे घर के साइड में एक गौशाला है जहाँ पे हम गाय वगैरह बांधते हैं, तो वहाँ पे भी। उसके बाद खलियान में भी खाली बड़ी जगह थी, वहाँ पे भी सब्जियाँ लगा रखी है। तो हमारे साल भर ऐसे सब्जियाँ चलती रहती हैं। हम ही ने नहीं, गाँव के सभी लोगों ने ये काम किया हुआ है। लगभग लगभग सभी ने फल सब्जियाँ लगाई हुई है। ये टमाटर का पौधा है, ये देखो छोटे छोटे कुछ इस तरह के टमाटर आते हैं, एक झाड़ी नुमा होते हैं और एक ये बेल टाइप या वाइन टाइप आते हैं। और हमने यहाँ पे लगाया हुआ है अरबी के पौधे, काफी प्यारे लगते हैं यार। ये अरबी की सब्जी भी आलू की जैसी लगती है, बस थोड़ी सी चिकनी रहती है अगर गीली बनाओ तो। अगर मैं सच बताऊं तो मुझे तो पसंद नहीं है, घर वालों को पसंद है इसलिए लगा रखी है। तो आप अगर 4 से 5 जने रहते हो ना और आपको सब्जियां लगानी है अपनी खाली पड़ी जगह पे, तो अपने फैमिली मेम्बर के हिसाब से लगाओ, उनको जो जो पसंद है वो सारी लगा लो। आप ये काम अपनी छत पे भी कर सकते हो और अपनी बालकनी में भी कर सकते हो। अब मैं आपको अपने घर के बगल में लेके चलता हूँ जहाँ पे गौशाला बनी हुई है, और गौशाला के साइड में हमने कुछ खाली पड़ी जमीन है उस पर पौधे उगाए हुए हैं, जैसे चंदन का पौधा है, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। मैं पहुंच चुका हूँ अपने पशुशाला के अंदर। खाली पड़ी जगह थी, इस वजह से हमने यहाँ पे ये पपीता का पौधा लगा दिया और बेल टाइप वाले जो क्रॉप्स हैं वो लगा दिए। तो इसी तरह यहाँ पे भी थोड़ी सी खाली जगह थी, उसके अंदर भी हमने ये फूल के पौधे लगा रखे हैं ताकि उधर नहीं जाना पड़े और डायरेक्ट हम यहाँ से फूल तोड़ सकें। अभी फूल नहीं आ रहे पर फूल आते हैं यहाँ पे। और हमने बीच में ये नीम का पौधा जो मेरे दादाजी की मम्मी ने लगाया था, और ये है चंदन का पेड़ जो कि अभी इसका तना मोटा नहीं हुआ इसलिए चंदन वाली खुशबू नहीं आती इसकी लकड़ी में, काफ़ी घना होता है ये। आपने थोड़ी देखा होगा चंदन का पौधा, देखा है? कमेंट बॉक्स में बताओ। और इसके बीज जो हैं वो बिल्कुल ऐसे लगता है जैसे करौंदे हों। आपने अगर करौंदे देखे हो तो करौंदे जैसे इसके बीज होते हैं। ये देखो, ये पका हुआ है और ये हरे हरे हैं जो है कच्चे हैं। बार बार इसकी काट छाट करनी पड़ती है, प्रूनिंग करनी पड़ती है, तब जाके ये थोड़ा सा काबू में रहता है, वरना ऐसे लटक जाता है। ये देखो, ये जिस तरीके से लटक रहा है ना, इस तरीके से लटक जाता है ये नीचे। गर्मी के अंदर काफ़ी मस्त छाया रहती है इसके अंदर और काफ़ी ठंडक रहती है। यहाँ पे भी खाली पड़ी ज़मीन थी, ये हमने पौधा लगा दिया यहाँ पे।
और ये है केल का पौधा, इस पर भी रेड कलर के बढ़िया फ्लावर आते हैं। केल हर घर में होना ज़रूरी है, इस वजह से हमने घर के अंदर ही, हम पोट के अंदर लगा देते पहले, जैसे वो खाली पीपा पड़ा रहता था ना, उसके अंदर हम लगाते थे, पर अब उसको हटा के डायरेक्ट इन्होंने मिट्टी में लगा दिया यहाँ पे नीचे। ये जिस तरह से ये लगा रखा है ना, ये लगा रखा हमने, खाली पड़े पीपी ऐसे बहुत सारे होते हैं जो उसके अंदर हमने तुलसी और ये पीपल लगाया हुआ है। ये पीपल यहाँ पे लगी हुई थी, अब घर की नींव खराब ना करें इस वजह से हमने यहाँ से निकाल के इसको गमले में लगा दिया। अब और जगह ट्रांसप्लांट कर देंगे इसको। जहाँ तक मैंने सुना है शायद पीपल को घर के अंदर नहीं लगाते, घर के बाहर लगाते हैं या घर के साइड में लगा देते हैं या कहीं भी खुले में लगा देते हैं। इसको और जगह ट्रांसप्लांट करेंगे। यही सेम चीज़ हमने खलियान में अप्लाई कर रखी है। अब मैं आपको वहाँ लेके चलता हूँ। तो फाइनली मैं पहुँच चुका हूँ अपने खलियान के अंदर और अब दिखाता हूँ मैं यहाँ की खाली पड़ी ज़मीन पर हमने किस तरीके से अलग अलग पौधे लगाकर इसको सही इस्तेमाल किया है। हमने सोचा खलियान के अंदर एक फूल का पौधा भी होना चाहिए, इस वजह से हमने ये वाला फूल का पौधा लगाया। जब लाए थे बिल्कुल छोटा सा था, यहाँ पे लगाया था हमने और अब काफ़ी बड़ा हो गया। दूसरी तरफ हमने यहाँ पे अमरूद का पौधा लगाया था, ये ग्राफ्टिंग वाला है और ये देखो काफ़ी बड़ा हो गया है। इसको हमने अभी ढका हुआ है क्योंकि यहाँ पे बंदरों का अटैक बहुत ज़्यादा होता है, बंदर सारे अमरूद खा जाते हैं और हमें एक भी नहीं मिलता। ये अमरूद की फ्रूटिंग हो रही है और इनको बचाने के लिए, पशु पक्षियों से बचाने के लिए, बंदरों से बचाने के लिए हमने ये जुगाड़ किया हुआ है। अमरूद के बाद हमारे घर वालों के दिमाग में एक जामुन का पौधा भी लगाना था, इस वजह से हमने जामुन का पौधा भी लगाया। एक आम का पौधा भी लगाना था पर वो शायद अभी ख़राब हो गया होगा, इस वजह से यहाँ पे, वरना आम के 2-3 पौधे लगे हुए थे वो ख़त्म हो गए होंगे। ये लगा हुआ है, लगा हुआ है ये आम का पौधा। ये देखो यहाँ पे आम का पौधा, ये जामुन का पौधा, ये यहाँ पे अमरूद का पौधा। जितने भी हमें फ्रूट चाहिए थे उसके सारे पौधे लगा रखे हैं। मन में एक ख्वाहिश हो रही कि हम नींबू का पौधा लगाएं, वो नहीं लगाया और वो मैं अपने हाथों से लगाऊंगा। पत्थरों से दीवार बना देते हैं ताकि पशु कूद के दूसरी तरफ ना आ पाए। तो मैं अंदर चल के दिखा देता हूँ आपको। टमाटर के पौधे लगाए हुए हैं, बैंगन के पौधे लगाए हुए हैं, मिर्ची के पौधे लगाए हुए हैं ताकि साल भर मिर्ची बनी रहे। और ये मेथी के पौधे, मेरी मम्मी कल इसलिए बोल रही थी कि मेथी भी बड़ी बड़ी होने वाली है अपने, तो ये मेथी के पौधे हैं जो अभी थोड़े दिन बाद सीज़न में बड़े हो जाएंगे। और ये है मक्का, यहाँ पे इस पे आते हैं भुट्टे, यानी कि हाड़ौती में बोलते हैं अपन भल्डे। आपकी लैंग्वेज में मक्का के और जो भुट्टे होते हैं उसको क्या बोलते हैं वो बताना मुझे। ये लाइन से भिंडी के पौधे लगे हुए हैं, इसीलिए हफ्ते में 2-3 बार तो हमारे भिंडी बनती है। सारी सब्जियां केमिकल फ्री है, बिल्कुल देसी खाद डालते हैं इनमें। और घर की सब्जियां अपनी आंखों के सामने उग रही हैं, तो इसमें किसी भी तरह का केमिकल नहीं आता। कि पानी की व्यवस्था करने के लिए हमने यहाँ पे भी नलची लगाई हुई है यहाँ पे, ताकि यहाँ से पानी छोड़ते हैं और ये पूरे में पानी फैल जाता है अच्छे से। ये बांस लगे हुए हैं जो संतरे के बगीचे में काम आते हैं। संतरे के बगीचे में जो फ्रूटिंग होती है तो उसमें सहारा देने के लिए ये बांस काम आते हैं। ये मेरे पीछे देख रहे हो ना आपने, ढक रखे हैं अभी तो, ताकि ख़राब ना हो जाए। आज ये सारी चीज़ें दिखा के मुझे बहुत मज़ा आया। पर मम्मी ने लौकी लाने के लिए बोला था, वो नहीं मिल रही यार, लगता है घर पे जाके मार ही खाऊंगा। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नया आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा।
ऐसी वीडियोस तो मुझे मेन चैनल पे डालनी चाहिए। अगर आपने भी सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो MISSIONAGROTECH, इस पर मैं कृषि से रिलेटेड चीज़ें डालता हूँ।